एक समर्पण की भावना से हम लोग कोई भी अच्छा काम हाथ में लेते हैं तो मैं ऐसा मानता हूं कि दुनिया में अच्छे कार्यों को मदद करने के लिए अक्सर लोग आग, आगे आते हैं, दानदाता आगे आते हैं और उसी प्रकार से सारे दानदाता ये सामने आए और आज इतना अच्छा कार्य यहाँ पर खड़ा हुआ। जिन दानदाताओं का हमने स्वागत किया है मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं और जिन्होंने 11 रुपए भी दिए हैं उनका भी उतना ही अभिनंदन करता हूं, क्योंकि मन में ये भावना महत्व की है कि एक अच्छा कार्य हो रहा है, इस कार्य में मेरा भी समर्पण होना चाहिए। तो समर्पण की भावना से ये हॉस्पिटल यहाँ पर तैयार हुआ है और इसमें गरीबों की सेवा करना ये तो उद्देश्य है ही, लेकिन साथ-साथ योगेश भाई ने ये भी संकल्प किया है कि हमारे थाना और पालघर जिले में जो आदिवासी क्षेत्र है उस क्षेत्र में जो हमारे गरीब आदिवासी भाई बहन है, इनको टर्शरी केयर की जहां आवश्यकता पड़ेगी ऐसे लोगों को वहां से लाना, यहां पर पूरे उपचार उनके करना और उनको उनके घर तक वापस छोड़ देना, इस प्रकार का कार्य भी यहां पर चलने वाला है। तो अस्पताल तो वहां नहीं ले जाया जा सकता, लेकिन उनको यहां लाया जा सकता है। इस संकल्पना के ऊपर इसको उन्होंने तैयार किया है और मेरा विश्वास है कि इस संकल्प को भी वो पूरा करेंगे।